यह ले लिए चेड आलो ले लिए इसमी नृट बफित एक नृट ले रिख दूँगा है को अब इनको इनको में बोल ने के लिए रख दूँगे चड़ तो काम जले पाण दो यह दो फ्याज थोड़ा बेल अद्रक ले लिए लेए तो पहले हमार ने की दालने बनाएंगे और फिर पूरी का डो लगाएंगे तब तक हम पूरी का डो लगा लेंगे तिक आता चम्मच इसमें मैं नमक डाल दिया है और दो चम्मच मैं डालूंगी इसमें घी के काइऊ दो अजवाईद भी डाल सकती है थोड़ी सी उछुड़ा पूरी में टेस्ट अच्छा आता है लेकिन इससे मिक्स कर लेंगे और फिर अब मैए इसमें अड़ करूंगे हलकी से कस्तूरी मेत्री तकerez सके के अप तो क्रेश् mics में इसमें Peach Ali Sn लगा लागा तो पूरी का पूरी का पूरी का दो में लगा दिया है और यह दो हम नॉर्मल रोटे से थोड़ा-सा राब लगाते है इसे पूरी बहुत अच्छे से बनती है फूल के तो अब इसे 10-15 मिनिट के लिए रख देंगे ठापके तब हम आलो की सब्जी बना लेंगे आलो को बोलाएं लिए है देखें आलो को छीर लूँगी और यह मसाला भी मैंने त्यार कर लिए है चौक करके तो पहले आलो को छील लेंगे फिर तड़का लगाएंगे तावार है तो पैन में एक बड़ा चमज टेल का डाल के गरम कर लिया है यह सरसोंका तेल मैंको इसे अच्छे से घरम किया है तो पहले हम इसमें जेरा ढाल देंगे तो यह मैं थे आख बड़ा चमज के करीब न की जीरा दाल दिया अचहाए लपस्लोगरब दालेंगे चॉप करके रखा था प्याज को एड़ करेंगे तो अध्याज को भून लेंगे मिशले को तो प्याज हमारा भून गया है अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे तर्फासाज में खरी मिक्षी भी डाल देंगे मिक्स करेंगे तमात्रों को पका लेंगे अब इसके अंदर वन पोर्थ में डाल रहे हूं हल्दी और आदा चम्मच इसमें आड़ करेंगे धनिया पौडर आदा चम्मच कश्मीदी लाल मिंच अब इसमें अच्छा मारा मसाला भूँजिया है अब इसमें आड़ कर देंगे अदा चम्मच लम्मक का निक्स कर लेंगे अब मैं इसके अंदर फोड़ा सा पानी डाल दो गिए पानी डाल दिया है यह वाले बड़े चम्मच एक करीब पानी डाला है थोड़ा भून लेंगे मसाले को अब इसमें बॉल करके कट करके रखे थे उनको मसाले में आड़ कर देंगे सबको है मसाले में आणयां एक पानी गठेंगे अ इनको अधे लोगे एक पानी घॉण फूल देगкий डीना स्थी डाले को अम आधु जोड़ा भूली इसमें मसाले के साथ अधर अब इसमें हर्चा चालियों पानी कर लेंखे रफे शकत बीनानी डावलाला है ने सब कर फेई पान सब्जी मारी बन के त्यार है इसमें वन फॉर्थ स्पुन में आम चुर अधिक प्रणागी आम चुर को पाउडर और फोड़ा सा इसमें वन फॉर्थ के हिसाब से मैंने डाल दिया है गरम मसाला अच्छा से मिक्स करेंगे करेंगे अब इसमे क्रेश करके थोड़ी से कस्तोरी मिथ्री अपस्तोरी मिथ्रीख में करते कुछ बढ़ा है अब नैंग स्तोरश मिथटि है था वर लोंतो जब बने अन लगा के हुआ एक लग कि ले लिए और पूरी को देखिए चकले के ऊपर भी हम ऐसे घी लगाएंगे और ऐसे बेनना शुरू करेंगे पूरी को करेंगे रफाइंड को गर्म कर लिए थोड़ा सा आठा डाल के देख लेंगे हमारा अच्छा गरम हो गया तो अब इसके अंदर मुरी को ढाल के तर लेंगे के पूरियों को सुखती है कि आठेवे निकाल देंगे हैं अगली पूरी को भी आप से बेल लिए और पूरी को जादा मोटा और यहां बाद दो बेल ना है मिटियम थोग्त पूरी को बेलना है तो बेलते वक्त हमें चीजों का ध्यान दखना है तो पूरी मारी कितने अच्छ पूरी हमारी बहुत अच्छे नहीं कंदो है तो देखिए पूरी और अलो की सबजी और बन के त्यार है तो अगर आपको मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और बैल आइकन को प्रेस करना न भूले ताकि आपको मेरी नियूम वीडियो मिलती रहें रहें ड़ स्जान जरू प्राई किजिए अलुपूरी की पी